टेन नंबर का हिडन प्लेस होने वाला है हमारा मार्स इलेक्ट्रिक पर। इस ट्रिक को करने के लिए आपको एक मिडल रेंज की वेपन परचेस कर लेनी है एंड आपको यहाँ पर जल्दी से रन करते हुए इन बॉक्सेस के पास आ जाना है एंड आपको यहाँ ऊपर चढ़कर यहाँ पर जंप कर देना है और ऐसे ही आप यहाँ पर जंप करते हुए आगे की साइड आ जाना है और यहाँ पर आकर आपको लेट जाना है और आपको यहाँ पर ध्यान देना है कि एनिमी इस साइड से आ रहे हैं या नहीं। और आप यहाँ पर एक ग्रेनेड भी परचेस कर सकते हो क्योंकि यहाँ पर एनिमी आकर छिपते हैं। और यहाँ पर मेरा टीममेट यहाँ पर चढ़ने की कोशिश करता है बट वह यहाँ पर नहीं चढ़ पाता क्योंकि यह मेरी ट्रिक नहीं देखी होगी, इसलिए आपको भी मेरी ट्रिक को देखना चाहिए। और यहाँ पर मेरे को एक एनिमी दिखाई दे जाता है जिसको यहाँ पर मैं सरप्राइज किल दे देता हूँ और वह एनिमी बिल्कुल शॉकेड हो गया होगा कि उसको मैंने यहाँ पर कैसे किल किया है। एंड आपको भी इस ट्रिक का यूज करके देखना चाहिए। और चलते हैं अपने नंबर नाइन ट्रिक पर जो होने वाली है हमारी सेंटोसा प्लेस पर। अगर आपका राउंड इस साइड से मिलता है तो आप एक लॉन्ग रेंज की वेपन परचेज करके जल्दी से रन करते हैं जो आपको सामने घर दिखाई दे रहा है इसके पीछे की साइड में आ जाना है। एंड आपको यहाँ पर ध्यान देना है कि जो आपको विंडो दिखाई दे रही है आपको इसके अंदर से जंप कर देना है एंड आपको यहाँ पर सीढ़ी की मदद लेकर ऊपर आ जाना है और यहाँ पर आपको एक विंडो दिखाई देगी जिसके अंदर आकर आपको खड़े हो जाना है। और यहाँ पर जो भी एनिमी आपके टीममेट पर रश करते हैं आप उनको यहाँ पर अच्छा खासा कवर दे सकते हो और यहाँ पर किल भी निकाल सकते हो। जैसे यहाँ पर मैंने एक एनिमी को डाउन कर दिया है एंड अपना किल भी कन्फर्म कर लिया है और मेरे को एक एनिमी और दिखाई देता है जिसको भी मैं यहाँ पर आसानी से किल कर देता हूँ। और आपको भी इस ट्रिक का यूज़ करके देखना चाहिए। अगर आपको इस ट्रिक का पहले से पता था तो आप मेरे को कमेंट कर सकते हो। और यहाँ पर दो एनिमी बचे होते हैं जिसको मेरे टीममेट आसानी से किल कर देते हैं और यहाँ पर मेरा भैया हो जाता है। नंबर एट ट्रिक होने वाली है हमारी केप टाउन पर। इस ट्रिक को करने के लिए आपको जल्दी से रन करते हुए जो आपको ये घर दिखाई दे रहा है इसके अंदर आपको आ जाना है एंड आपको यहाँ पर जोन के अंदर से होते हुए जाना पड़ेगा और आपको यहाँ पर थोड़ी बहुत एचपी भी कम हो सकती है। और मेरे को यहाँ पर आते ही एक एनिमी दिखाई दे जाता है जिसको यहाँ पर मैं सोनिया बना देता हूँ और यहाँ पर मैं उस एनिमी को पूरी तरह डाउन भी कर देता हूँ एंड अपना किल कंफर्म कर लेता हूँ। एंड आपको इस ट्रिक का भी यूज करके देखना चाहिए क्योंकि आप यहाँ से एनिमी को सरप्राइज किल दे सकते हो और यहाँ पर आप आसानी से भी निकल सकते हो। जैसे यहाँ पे मैं आता हूँ मेरे को एक एनिमी और दिखाई दे जाता है जिसको भी यहाँ पर मैं आसानी से किल कर देता हूँ। और ज़्यादा टाइम ना लेते हुए चलते हैं अपनी नंबर सेवन ट्रिक पर जो होने वाली है हमारी फैक्ट्री पर। और इस ट्रिक को करने के लिए आपको पाँच gloo wall की ज़रूरत पड़ने वाली है और आपको जल्दी से रन करते हुए यहाँ पर आ जाना है और यहाँ पर आने के बाद आपको ऊपर आ जाना है और यहाँ पर आने के बाद आपको फर्स्ट gloo wall ऐसा लगाना है एंड सेकंड को इसके ऊपर लगा देना है एंड उसके बाद आपको जंप करके ऊपर की साइड आ जाना है। और आप इस ट्रिक को बहुत ही ध्यान से देखना है वरना अगर आपने एक भी gloo wall गलत लगाया आप फैक्ट्री के ऊपर नहीं आ सकते।
जैसे यहाँ पर मैं एक gloo wall ऐसा लगा देता हूँ एंड सेकंड को इसके ऊपर और थर्ड को भी इसके ऊपर लगा देता हूँ। और अगर आपकी यह ट्रिक समझ में नहीं आ रही है तो आप इस ट्रिक को रीवॉच करके भी देख सकते हो। एंड उसके बाद आपको gloo wall के ऊपर से फैक्ट्री के ऊपर जंप कर देना है और यहाँ पर आने के बाद जो भी आपके टीममेट हो गए वो भी सरप्राइज हो जाएंगे कि cs rank में फैक्ट्री के ऊपर जाना कैसे पॉसिबल है। और मेरे को लास्ट वाले एनिमी की लोकेशन का पता लग जाता है, इसलिए मैं इस साइड आ जाता हूँ और यहाँ पर मैं एनिमी को किल करने की कोशिश करता हूँ, बट मेरा एम मिस हो जाता है। एंड सेकंड ट्राई करता हूँ तो मैं यहाँ पर एनिमी को बहुत आसानी से किल कर देता हूँ। आपको भी इस ट्रिक का यूज करके देखना चाहिए। नंबर सिक्स ट्रिक होने वाली है हमारी कैप टाउन पर। इस ट्रिक को करने के लिए आपको मिडल रेंज या लॉन्ग रेंज की वेपन परचेस कर लेनी है। उसके बाद सामने दिखाई दे रहे घर के अंदर आपको आ जाना है। जैसे यहाँ पर मैं आता हूँ और आपको यहाँ पर ईजिली ऊपर की साइड आ जाना है। एंड यहाँ पर आने के बाद आपको थोड़ा सा वेट करना है क्योंकि एनिमी यहाँ छत के ऊपर या बाहर की साइड से ही रश करते हैं। जैसे यहाँ पर मैं एक एनिमी को बहुत आसानी से किल कर देता हूँ। आपको भी इस ट्रिक का यूज करके देखना चाहिए। एंड आपको यहाँ पर जोन का भी ध्यान देना है क्योंकि यहाँ पर जोन बहुत ही जल्दी आ जाता है। I think आप इस ट्रिक को बहुत अच्छे समझ गए होंगे। और जैसे ही यहाँ पर जोन आता है आपको यहाँ से निकल जाना है। और वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपको पिछली वीडियो में किए गए कमेंट्स को दिखा देता हूँ, जिसमें से फर्स्ट कमेंट किया है निक्कू रघुवंशी ने और सेकंड और थर्ड कमेंट किया है शुभम यादव और crazy action X Y Z ने। अगर आप चाहते हो कि आपका कमेंट भी ऐसे ही दिखाई दे तो आप वीडियो पर अच्छा सा कमेंट कर सकते हो। और अगर आप चैनल पर नए हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि मैं आपके लिए ऐसी tips and tricks की वीडियो लेकर आते रहता हूं जिनका यूज करके आप भी ईजिली ग्रैंड मास्टर लगा सकते हो। और नंबर फाइव ट्रिक होने वाली है हमारी रिमनाम विलेज पर। इस ट्रिक को करने के लिए आपको एक लॉन्ग रेंज की वेपन और एक gloo wall परचेस कर लेना है। उसके बाद आपको जल्दी से रन करते हुए ग्रीन हाउस के पास आ जाना है। एंड यहाँ पर आने के बाद आपको gloo wall लगाकर gloo wall के ऊपर चढ़ जाना है। एंड यहाँ से आपको जंप करके ग्रीन हाउस के ऊपर आ जाना है। एंड यहाँ पर आने के बाद आपको तो पता ही होगा कि आप यहाँ से कितने सारे किल निकाल सकते हो। जैसे यहाँ पर मेरे को एनिमी दिखाई दे जाते हैं और यहाँ पर मैं एक एनिमी को डाउन भी कर देता हूँ। एंड यहाँ पर मैं दूसरे एनिमी को भी बहुत आसानी से डाउन कर देता हूँ और यहाँ पर मैं दो किल कर चुका हूँ। एंड यहाँ पर मैं अपने टीममेट को भी यहाँ से बहुत अच्छा कवर देता रहता हूँ और यहाँ पर मेरा ईजिली विक्ट्री हो जाती है। और आपको इस ट्रिक का भी यूज करके देखना चाहिए। नंबर फोर ट्रिक होने वाली है हमारी क्लॉक टावर पर। इस ट्रिक को करने के लिए आपको मिडल रेंज की वेपन के साथ एक gloo wall भी परचेस कर लेना है। उसके बाद आपको जल्दी से रन करते हुए इस घर के पास आ जाना है। एंड यहाँ पर आने के बाद आपको gloo wall लगाकर यहाँ से जंप करके gloo wall के ऊपर से इस रूप के ऊपर आ जाना है। एंड यहाँ पर आने के बाद यहाँ से आप बहुत सारे किल भी निकाल सकते हो। जैसे यहाँ पर मैं आता हूँ, मेरे को एनिमी दिखाई दे जाते हैं जिनको यहाँ पर मैं बहुत अच्छा डैमेज दे देता हूँ और यहाँ पर मैं अपना किल भी निकाल लेता हूँ और यहाँ पर बहुत ही आसानी के साथ हम यहाँ पर विक्ट्री कर लेते हैं। आपको इस ट्रिक का भी यूज करके देखना चाहिए। नंबर थ्री ट्रिक होने वाली है हमारी पीक साइड पर। इस ट्रिक को करने के लिए आपको जल्दी से रन करते हुए जो एक कार पड़ी है, इसके ऊपर आ जाना है एंड आपको यहाँ से जंप करके पीछे की साइड इसके अंदर आकर लेट जाना है, जैसे यहाँ पर मैं लेटा हुआ हूँ। और आपको थोड़ा सा वेट करना है कि कोई एनिमी इस साइड आए, आप उससे फाइट ले सको। और यहाँ पर मैं एक एनिमी को बहुत आसानी के साथ डाउन कर देता हूँ और उस एनिमी को बिल्कुल भी पता नहीं चला कि उसको मैंने कहाँ से किल किया है। एंड मेरे को एक एनिमी और दिखाई दे जाता है जिसको भी यहाँ पर मैं डाउन कर देता हूँ। एंड आपको यह ट्रिक इतनी खतरनाक लगेगी कि आप यहाँ से ट्रिपल किल भी निकाल सकते हो। और यहाँ पर मैं ट्रिपल किल के साथ विक्ट्री कर लेता हूँ। नंबर टू ट्रिक होने वाली है हमारी मार्स इलेक्ट्रिक पर। इस ट्रिक को करने के लिए आपको मैक्सिमम टू gloo wall को परचेस कर लेना है। उसके बाद आपको यहाँ कंटेनर के पास आकर दोनों gloo wall को ऐसे लगाना है जैसे यहाँ पर मैंने लगाया है। उसके बाद आपको कंटेनर के ऊपर चढ़ जाना है एंड आपको यहाँ पर gloo wall के ऊपर से होते हुए कंटेनर के ऊपर आकर लेट जाना है। और अगर आप मेरी वीडियो पर अभी तक बने हुए हो तो कृपया वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करो, क्योंकि आपके एक लाइक और एक सब्सक्राइब से मेरा मोटिवेशन बढ़ता रहता है, जिसकी वजह से मैं बहुत ही जल्दी जल्दी नई नई वीडियो लेकर आता रहता हूँ। और यहाँ पर मेरे को एनिमी दिखाई दे जाते हैं जिसको यहाँ पर मैं आसानी के साथ डाउन कर देता हूँ, बट यहाँ पर मेरे किल भी चोरी हो जाता है। और इस वीडियो पर एम होने वाला है मात्र 200 लाइक का। अगर आप जल्दी से 200 लाइक को कंप्लीट कर देते हो तो आपको नेक्स्ट वीडियो में कुछ स्पेशल देखने को मिलेगा। और यहाँ पर लास्ट के एनिमी को भी मैं किल कर देता हूँ। और चलते हैं अपनी नंबर एक ट्रिक पर, जो होने वाली है हमारी फैक्ट्री पर। इस ट्रिक को करने के लिए आपको एक लॉन्ग रेंज की वेपन परचेस करके यहाँ पर आकर लेट जाना है। एंड इस ट्रिक को करने के लिए आपको थोड़ा पैसेंस बनाकर रखना पड़ेगा। और जैसे यहाँ पर कोई भी एनिमी ड्रॉप को लूटने के लिए आएगा, आप उसको यहाँ पर आसानी के साथ किल कर सकते हो। जैसे यहाँ पर मैं आपको किल करके भी दिखा देता हूँ। और आपको यहाँ पर थोड़ा सा वेट करते रहना है, जैसे यहाँ पर मैं कर रहा हूँ। और मेरे को यहाँ पर ड्रॉप के पास एक एनिमी दिखाई दे जाता है जिसको यहाँ पर मैं आसानी के साथ किल कर देता हूँ। एंड आपको भी इस ट्रिक का यूज करके देखना चाहिए। और आप सभी जल्दी से कमेंट कर दो कि आपको नेक्स्ट वीडियो किस टॉपिक के ऊपर चाहिए, क्योंकि मैं कमेंट के बेस पर ही वीडियो को लेकर आता रहता हूँ। और आपसे मिलता हूँ बहुत ही जल्द नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए tata bye bye, take care my all subscribers.